मनी प्लांट को एक छोटे से छोटे पॉट में भी तैयार किया जा सकता है, इसे ग्रो किया जा सकता है, लेकिन इसे ग्रो करने से पहले कुछ बातों का ध्यान देना होता है। वो आप जान जाएँगे तो आप किसी भी समय में, किसी भी मौसम में, किसी भी तरह का पॉट में मनी प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक नमूना दिखाने वाली हूँ जो कि एक कितना छोटा सा पॉट में इतना बड़ा जो लता देख रहे हैं वो हुआ है। अगर आप भी चाहते हैं तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। आपके पास स्पेस नहीं है या फिर गमले की कमी है तो इस तरीके के छोटे से वाटर बोतल में भी आप इतना बड़ा लता तैयार कर सकते हैं। वो कैसे करना है इस वीडियो को फुल वॉच करिए, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। और कटिंग से कैसे पौधे को ग्रो करते हैं वो भी ये कटिंग से ही लगा हुआ है। मैं इसके लिए एक न्यू पॉट तैयार की हूँ। ये छोटा पॉट में पहले लगा हुआ था और उसका ग्रोथ आप देख रहे हैं नीचे जो ज़मीन में रखा हुआ है तो वो का उसका ग्रोथ है केवल एक छोटे से वाटर बोतल में लगा हुआ है और उसे अब बड़ा पॉट हम लोग देने वाले हैं, क्योंकि हम लोग ऐसा लग रहा है कि उसे मिट्टी की कमी हो रही है, क्योंकि इतना बड़ा गाछ आप देख रहे हैं जो हाथ में मैं भी उसे निकाल रही हूँ, तो ये एक छोटे से वाटर बोतल में लगा हुआ है और इसमें मिट्टी की कमी तो थी नहीं, लेकिन रिपोर्टिंग करना चाह रहे थे क्योंकि देखने में भी थोड़ा अच्छा लगेगा। दूसरा पॉट तैयार करके दे दी इसको, नया घर इसे मिल गया। तो उस तरीके से मैं इसे यहाँ इसमें थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट वगैरह डालने में आसान होगा। आज ऐसे आप नहीं चाहते हैं कि कुछ नहीं आपके पास एप्सम सॉल्ट वगैरह नहीं है तो, तो भी आप इसे ग्रो कर सकते हैं। उसका भी ट्रिक मैं बताऊंगी इस वीडियो में। तो यहाँ पे देखिए मैं उसे नया पॉट दे दी हूँ और अब ये काफ़ी खुश पौधा लग रहा है और इसका ग्रोथ अब देखिएगा कितना होने वाला है। इसे ग्रोथ करने के लिए कुछ विशेष चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें केवल जब भी पानी सूख जाए तभी पानी डालिए। ज़्यादा पानी डालने से इसका पत्ता जो है पीला होने लगता है। तो इसमें यह खिड़की के पास रखा हुआ है तो ऐसे भी ज़्यादा धूप नहीं लग रहा है तो पानी ज़्यादा उसमें नहीं पड़ेगा। वैसे आप किसी भी प्रकार के पॉट में तैयार कर सकते हैं मनी प्लांट। यहाँ देखिए कटिंग से तैयार किया गया यह है छोटा सा पॉट में, जो कि एक या दो पत्ते थे तो मैं इसे निकाल के लगाई थी और अब देखिए पाँच छः पत्ते इसमें आ गए हैं। तो ऐसे आप किसी भी तरह के पॉट में लगा सकते हैं। आपके पास स्पेस नहीं है तो आप कप में, ग्लास में, वाटर बोतल में, किसी भी चीज़ में लगा सकते हैं। अगर जगह है तो गमले में भी लगा सकते हैं। और इसका ग्रोथ न्यू न्यू कैसे आता है वो भी आपको अभी बता रहे हैं। वीडियो में बने रहिए, फुल वॉच करिए तो आपको सभी जानकारी मिल जाएगी। एक एप्सम सॉल्ट होता है जो कि इसके लिए वरदान है। अगर आपके पास रह, रखे हैं तो अच्छी बात है, नहीं रखे हैं अगर आप न्यू गार्डनर हैं या फिर नया मनी प्लांट लगाने के लिए सोच रहे हैं तब तो ये वीडियो आपको ज़रूर ही देखना चाहिए। ये देखिए इसका ग्रोथ और ये देखिए कटिंग से लगा हुआ है तो कटिंग से भी लगाने का क्या ट्रिक है वो भी मैं इसमें शेयर करने वाली हूँ। इसका वीडियो मैं पिछले कुछ तीन चार वीडियो मेरा पीछे जाकर देखिएगा तो उसमें मिल जाएगा कि मैं इसे कैसे लगाई हूँ। फिर भी मैं आपको इस वीडियो में भी बताऊँगी कि इसको कैसे ग्रो करना है। इसका ग्रो करने का ट्रिक बहुत ही आसान है। यहाँ देखिए एक लता है, मतलब मनी प्लांट का, उसको मैं कटिंग से ग्रो करने जा रही हूँ। तो कटिंग से ग्रो करने से पहले आपको ध्यान देना होगा कि कटिंग जिसे मैं काट रहे हैं उसमें उसका नोड निकला हुआ हो, जो जड़ के लिए निकलते रहता है उसे निकालना ज़रूरी है। और एक एक पत्ते से इसको ग्रो कर सकते हैं। इसका ग्रोथ में भी मैं दिखाऊंगी कि ग्रोथ किया है कि नहीं, वो भी तो वीडियो में फुल बने रहिए तभी आप देख पाएंगे। इस तरीके से मनी प्लांट जैसे ये लास्ट वाला जो बच गया इसको ग्रोथ करना है तो ये इसका नोड है अंदर छिपाना ज़रूरी है क्योंकि इसमें बहुत ही छोटा नोड है। इस तरीके से जितने मैं पत्ता अलग अलग कट की हूँ एक एक लीव्स को, उस सबको इसके अंदर छिपाऊंगी। इसके अंदर छिपाने से ये होता है कि इसमें जड़ आसानी से निकलता है और बहुत सारे मनी प्लांट रेडी हो जाएंगे जिसे आप नए नए प्लांटर में भी लगा सकते हैं निकाल करके इसमें से। तो ऐसा नहीं तो इसी में छोड़ देंगे तो इसमें ही ग्रो करते रहेगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से उसे छिपा दे रहे हैं उस नोड को, और इसी तरीके से आपको लगाना है मनी प्लांट। ऐसे आप जाएंगे जब भी कहीं से लाएं मनी प्लांट तो उसका ध्यान दें कि उसका नोड निकला हुआ हो और वो नोड को मिट्टी में दबा देना है, तभी ये ग्रोथ करेगा। अन्यथा ऐसे ही एक लीव्स को कट कर लीजिएगा, नोड नहीं निकला रहेगा तो वो ग्रो नहीं करेगा। इसे लगाने के बाद इसका मैं अभी रिजल्ट दिखाती हूँ कि इसे पंद्रह या बीस दिन के बाद का रिजल्ट कैसा है। ये देखिए दोस्तों, कुछ दिन बाद का रिजल्ट। इसमें जहाँ जहाँ मैं मैंने एक एक क्लिप्स को लगाई थी वहाँ से देखिए नए नए कैसे वहाँ से प्लांट तैयार हो रहे हैं। इसका जड़ भी अंदर निकल गया होगा और ऊपर से new plant, new baby plant दिख रहे हैं। तो ऐसे आप लगाइएगा तो आपका ज़रूर ग्रो करेगा, और मेरा ग्रो तो किया है तो आपका ज़रूर ही ग्रो करेगा, मेरा उम्मीद है। और ऐसे ही लगाइए, किसी भी प्रकार के मिट्टी में लगाइए, बलुई मिट्टी थोड़ा होना चाहिए, चिकनी मिट्टी होगा तो दिक्कत कर सकता है। इस तरीके से मैं मनी प्लांट ग्रो की हूँ बहुत सारे प्लांटर में। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक सब्सक्राइब करके जाइए। Thank you, thanks for.